साथियों, हर देश को इतिहास एक ऐसा कालखंड देता है, जब वो अपनी विकास यात्रा को कई गुना आगे बढ़ा लेता है। ये एक तरह से उस देश का अमरितकाल होता है। भारत के लिए ये अमरितकाल इसी समय आया है। ये भारत के इतिहास का वो कालखंड है, जब देश एक कौंटम जम्प लगाने जा रहा है। हमारे इर्दगिर्द ही ऐसे अनेक देशों के उधारन है, जिनोंने एक ताय समय में ऐसा ही कौंटम जम्प लेकर खुद को विक्सित बना लिया। इसलिए ही मैं कहता हूँ बारत के लिए भी यही समय है, सही समय है। हमें इस अमरितकाल के पल पल का लाब उठाना है, हमें एक भी पल गवाना नहीं है। साथियों, हम सभी के सामने प्रणा के लिए आजादी का हमारा लंगा संगर्ष भी है। जब हम एक धे के साथ, एक जोस एक जजबे के साथ, आजादी को अंतिम लक्ष मान कर मैदान में उत्रे, तब हमें सफलता मिली। इस दौरान सत्याग्रव हो, क्रांती का रास्ता हो, स्वदैसी को लेकर जागरुकता हो, सामाजीक और सैक्षीत, सुधार की चेतना हो, ये सारी धाराएं एक साथ मिलकर आजादी के आंदोलन की ताकात बन गई थी। इसी काणखन में काष्य हिंदू विश्वविध्याले लखनम विश्वविध्याले, विश्वभारती, गुज्राध विध्यापित, नाकपुर ऊनिवर्सीटी, अन्ना मलाई उनिवर्सीटी, आंद्र युनिवर्सिटी, युनिवर्सिटी अप केरल ऐसे अनेक संस्थानों ने देश की चेतना को ससक्त किया यही वो कालखन था जब हर धारा में युवाओं के भीतर आजादी को लेकर नई चेतना का संचार हुआ आजादी के लिए समर्पित एक पूरी युवाओं पीड़ी खड़ी हो गई एक ऐसा विचार देश में बन गया कि जो भी करना है वो आजादी के लिए करना है और अभी करना है कोई चर्खा काता था तो वो भी आजादी के लिए कोई विदेशी सामान का बहिश्कार करता था वो भी आजादी के लिए कोई कावेपाट करता था वो भी आजादी के लिए कोई किताब या अखबार में लिखता था वो भी आजादी के लिए कोई अखबार के पर्चे बारता था वो भी आजादी के लिए ठीक इसी तरह कि आज हर व्यक्ति हर संस्ता हर संगठन को इस प्रण के साथ आगे बढ़ना है कि मैं जो कुछ भी करूंगा वो विक्सिद भारत के लिए होना चाहिए आपके लक्ष आपके सांकल्पों का दे एक ही होना चाहिए विक्सिद भारत कि एक सिच्छक के तौर पर आप यह सोचें कि ऐसा क्या करेंगे कि विक्सिद भारत के लक्ष में देश की मदद वो कि एक विश्वविद्याले के तौर पर आप यह सोचें कि ऐसा क्या करें कि भारत तेजी से विक्सिद बनें आप जिस खेत्र में हैं वहां ऐसा क्या हो किस तरह हो कि भारत विक्सिद बनने के अपने मार्ग में तेजी से आगे बढ़े